Hello everyone, welcome to my YouTube channel GKB Studies. और आज मा पढ़ेंगे, what is language and what is programming language? And what is the difference between language and programming language? यह में एस वीडियो में दिसकास वार मुँआ, चलिए, शुरू करते हैं वीडियो. First question is, what is language? Language is the medium by which two person communicate with each other to share and express their thoughts, ideas and feelings. Language की माध्यम से, दियोवेक्टी अपने विचारों को और अपने भावों को एक दूसरे के साथ आधान परदान कर सकते हैं. Language की जरिए, दो परसंट एक दूसरे से कम्मिनिकेट कर सकते हैं और वे अपने विचारों का आधान परदान कर सकते हैं. अब जैसे, अगर मुझे किसी से पैन मागना हो, तो मैं इसके लिए language का युश करूँगा. जैसे, can you give me a pen? क्या तो मुझे एक पैन दे सकते हो, तो इससे उस आदमी को पता चिल जाएगा कि मैं उससे क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ. और अगर मैं उससे पूछू, what will be the sum of 2 and 2? तो मुझे कहेगा, the sum of 2 and 2 is 4. इसका मतलब क्या हुआ? कि मैंने उससे पूछा कि, मैंने उससे language की जरीए पूछा. मतलब मैंने उससे communication जो किया, वो language की माधियम से किया. और वो मेरा जो माधियम था वो तो क्या? language. वोट विड़ बी ते sum of 2 and 2? तो उसने का 4. उससे sum में आगया कि मैं उससे क्या कहने चाता हूँ. इसी प्रकार प्रोग्रमिल लाइग्वेज होती है. उसके अंदर हम computer से communicate करने के लिए उससे set of instruction देते हैं. जो हम आदे बार लि programming language is the set of instruction और collection of instruction written by programmer to the computer to perform specific tasks. जैसे हमने यहाँ पर किया था. अगर किसी इंसान से पूछना हो, what will be the sum of 2 and 2? तो हम उससे पूछने के लिए language करेंगे. मगर अगर हमें यही सवाल computer से पूछना हो, what will be the sum of 20 and 20? तो हम इसके लिए center of instruction का यूज़ करेंगे, जिससे programmer द्वाला लिखा जाता है. अब यह set of instruction यह होता है, set of instruction. यह python code है, यह python का एक code है, जिससे हम instruction केते हैं. यह instruction हम अपने computer को देते हैं, फिर वह हमें output देता है, तो मैं output में देगा 40. इसका मतलब जब हमें computer से communicate करना हो, तो हम programming language का यूज़ क यह example है, programming language के example, python, java, c, c++, यह सब programming language के examples है, जिनका यूज़ करके हम computer से specific tasks perform करा सकते हैं, जिससे what will be the addition, what will be the sum of 2 and 3, what will be the multiplication of 2 and 3, इस तरह के जो भी हमारे task है, वो हम programming language की जारी है, computer के माधियम से perform करा सकते हैं. अब अप्ड़ ठोच्टो अप्ड़े विद्याच का शॉझ सेम्ना यावा, धुम ठीगोच्छिन से खरचिन न्यक्टो अजिध रचिना थोचिन न्यक्टोस.